Welcome to the Prayagraj institute. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे मिशन चंद्रयान के बारे में, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे chandrayan 1, chandrayan 2 और Chandrayaan 3 के बारे में विस्तार पूर्वक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि चंद्रयान मिशन है क्या। चंद्रयान मिशन भारत का एक महत्वाकांक्षी चंद्र अन्वेषण कार्यक्रम है, जिसमें रोबोटिक मशीनों की एक श्रृंखला शामिल है, जिसका उद्देश्य चंद्रमा की संरचना का अध्ययन करना और उसके संसाधनों जो रिसोर्सेज हैं उनका पता लगाना है। चंद्रयान मिशन के साथ भारत अन्य तीन देशों मतलब कि संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस और चीन के बाद चंद्रमा की सतह पर यान उतारने वाला दुनिया का चौथा देश बन गया है। अब हम बात करेंगे कि Chandrayaan 3 के द्वारा जो उपलब्धियां हासिल हुई वो क्या है। तो चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला दुनिया का चौथा देश बन गया। अब यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं कि सॉफ्ट लैंडिंग से मतलब क्या है। सॉफ्ट लैंडिंग से मतलब यह है कि यान जो है बिना किसी डिस्टरबेंस के चांद की सतह पर वो उतर जाए। और रफ लैंडिंग क्या होती है, जैसे मान लें कि उतरते समय सतह चांद की सतह पर उतरते समय अगर किसी चट्टान से टकरा जाए तो उसको जो है रफ लैंडिंग बोलते हैं। तो जो Chandrayaan 3 है वो चांद की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग किया है। तो चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला दुनिया का चौथा देश बन गया है। और बात यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला पहला देश बन गया है अपना भारत। तो चंद्रमा की धरती पर राष्ट्रध्वज पहुंचाने वाला चौथा देश बन गया है। तो Chandrayaan 3 की उपलब्धियां क्या रही? चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला दुनिया का चौथा देश, इसके साथ दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला पहला देश बन गया है अपना भारत, और चंद्रमा की धरती पर राष्ट्रध्वज पहुंचाने वाला चौथा देश बन गया है भारत। अब हम बात करेंगे थोड़ा सा इतिहास के बारे में। चांद पर भेजे गए जो अन्य मिशन है उनको हम देख लेते हैं जो अन्य देशों के द्वारा भेजे गए हैं। सोवियत संघ जो कि आज का जो है वो रूस है, संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, भारत, जापान और इजराइल द्वारा चंद्रमा पर मिशन संचालित किए गए हैं। ठीक, इनमें से केवल जो शुरू के जो चार देश हैं मतलब कि सोवियत संघ, यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन और भारत, चार देशों ने ही चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करने की उपलब्धि प्राप्त किया है। तेरह सितंबर तेरह सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को सोवियत संघ लूना दो लूना दो चंद्रमा की सतह पर पहुंचने वाला मा, पहला मानव निर्मित यान था। और अभी हम जानते हैं कि रूस ने जो है लूना 25, इसको याद रखिए, लूना 25 को भेजा था जो कि 19 अगस्त को क्रैश कर गया, चंद्रमा की सतह पर नहीं पहुंच पाया। ठीक, उन्नीस में सोवियत संघ का लूना नाइन लूना नाइन चंद्रमा की सतह पर एक नियंत्रित सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला पहला अंतरिक्ष यान था। ठीक है, तो पहला सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला जो अंतरिक्ष यान है वो यूएसएसआर यानी कि आज का जो रशिया है उसके द्वारा उन्नीस में लूना नाइन भेजा गया था। ठीक है, बीस जुलाई उन्नीस ये देखिए 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए ने अपोलो 11 चंद्रमा पर उतारने वाला पहला मानव युक्त मिशन था, मतलब कि उसने जो है मानव को भेजा था। और नील आर्मस्ट्रांग पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने चांद की सतह पर अपने कदम रखे थे। तो हमने क्या जाना कि 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को यूएसए का जो अपोलो 11 मिशन था चंद्रमा पर उतरने वाला पहला मानविक मिशन था और नील आर्मस्ट्रांग नील आर्मस्ट्रांग पहले व्यक्ति थे जिन्होंने चांद की सतह पर अपने कदम रखे थे। अब हम बात करेंगे भारत के चंद्रयान मिशन की। तो चंद्रयान 1 से शुरुआत करते हैं। तो भारत का पहला जो चंद्र मिशन था वो चंद्रयान 1 था। तो चंद्रयान फर्स्ट 22 अक्टूबर 2008 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र सार श्रीहरिकोटा से सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था और यह भारत का पहला चंद्र मिशन और चंद्रमा पर पानी, अब तक कोई भी जो मिशन था किसी भी देश का चंद्रमा पर पानी नहीं खोज पाया था। तो चंद्रमा पर पानी खोज करने वाला पहला मिशन था चंद्रयान फर्स्ट, जो कि भारत के द्वारा 22 अक्टूबर 2008 को भेजा गया था। और एक चीज और मैं आपको बता दूं, वहां पे जो पानी का जो अमाउंट चंद्रयान फर्स्ट ने खोजा था वो इतना अमाउंट था कि जो डल लेक है उससे भी ज्यादा पानी है वहां पे, ठीक है। अब हम बात करते हैं आगे। अंतरिक्ष यान ने चंद्रमा की सतह से 100 किलोमीटर की ऊंचाई पर चंद्रमा के चारों ओर परिक्रमा की और चंद्रमा के रासायनिक मतलब केमिकल, खनिज मतलब मिनरल्स और फोटो भौगोलिक फोटो भौगोलिक मानचित्रण प्रदान किए। तो देखिए चंद्रयान फर्स्ट ने क्या क्या दिया, 100 किलोमीटर की ऊंचाई पर चंद्रमा के चारों ओर उसने तो परिक्रमा की और चंद्रमा के रासायनिक, खनिज और फोटो भौगोलिक मानचित्रण प्रदान किए। अब बात करते हैं इसके मुख्य घटक। तो इसमें एक ऑर्बिटर था और एक इंपैक्टर था जिसका निर्माण isro ने ही किया था। इसका मतलब ऑर्बिटर और इंपैक्टर ये दोनों के दोनों क्या थे, इंडिजिनस थे, स्वदेशी थे। अब इसका जो जाने का जो पाथ था वो थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं। ये है हमारी पृथ्वी, ठीक है, और ये है चांद। एक्चुअली में क्या है कि यहाँ पे एलिप्टिकल पाथ पे जो है वो मूव करते करते जो है ये लूनर ट्रांसफर ट्रेजेक्टरी को फॉलो करता है और अब पहुंच जाता है कहाँ, लूनर के ऑर्बिट में। अब लूनर के ऑर्बिट में पहुंचने के बाद यहाँ पे इसको लैंड करना था। अब इस तरीके का जो पाथ होता है वो टाइम तो ज्यादा लेता है, लेकिन इसकी खासियत ये होती है कि इसमें फ्यूल जो ईंधन है वो कम जो है कम इस्तेमाल होता है। तो सबसे बड़ा जो चैलेंज है हमारे चंद्रयान मिशन में यही था कि कम से कम ईंधन में जो है वो चांद की सतह पे पहुंचाया जाए, ठीक है, क्योंकि हमारे जो यान थे उनकी जो payload क्षमता थी वो कम थी। तो ग्रेविटेशनल एनर्जी का यूज करके जो है हम चांद की सतह पर अपने इन मिशन को उतारने में हम सफल हुए हैं। तो इस वजह से इस तरीके के पाथ का जो है वो प्रयोग किया गया। और इसमें थोड़ा सा कमी यह है कि इसमें टाइम ज्यादा लगता है। जैसे Chandrayaan 3 को जो है लगभग 40 दिन का टाइम लग गया, ठीक, लेकिन इसमें जो ईंधन है वो कम से कम इस्तेमाल होता है। इस वजह से इस तरह के एलिप्टिकल पाथ जो अर्थ के ऑर्बिट हैं और मून के ऑर्बिट हैं, इनका जो एलिप्टिकल पाथ है उनका जो है यूज किया जाता है और ग्रेविटेशनल एनर्जी का उपयोग करके हम ईंधन को सेव करते हैं, मतलब बचाते हैं। अब चलते हैं आगे। जो चंद्रयान फर्स्ट है इसे ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान PSLV polar satellite launch vehicle द्वारा प्रक्षेपित किया गया था और इसने चंद्रमा के ऑर्बिट में 3400 से अधिक चक्कर लगाए थे। ठीक है, तो चंद्रमा के ऑर्बिट में चंद्रयान फर्स्ट ने 3400 से अधिक चक्कर लगाए थे और इसमें 11 वैज्ञानिक उपकरण थे, जिसमें से 5 भारतीय थे, जबकि अन्य जो है यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी जिसको ESA European Space Agency, National Aeronautics and Space Administration NASA और बुल्गारियाई एकेडमी ऑफ साइंसेज से थे। ठीक है, तो पांच भारतीय वाले जो छह थे वो कहाँ कहाँ से थे? यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ESA थे, National Aeronautics and Space Administration NASA और बुल्गारियाई एकेडमी ऑफ साइंसेज से थे। उनतीस अगस्त 29 अगस्त 2009 को अंतरिक्ष यान से संपर्क टूट जाने के बाद मिशन पूरा हुआ। और एक चीज और ध्यान देना है, इसने चांद की सतह पर जो कदम रखा था वह चौदह नवंबर 14 नवंबर 2008 को रखा था और जिस स्थल पे जिस स्थल पे इसने कदम रखा था उस स्थल का नाम रखा गया है जवाहर जवाहर स्थल। ठीक है, जवाहर स्थल, इसको भी याद रखिएगा। ठीक है, तो चंद्रयान फर्स्ट जो है 14 नवंबर 2008 को चांद की सतह पर उतरता है और जिस जगह पे उतरता है उसका नाम रखा गया है जवाहर स्थल। इस प्रकार यह जो मिशन है 312 दिनों तक कार्यरत रहा। ठीक है, अब बात करेंगे हम लोग डिटेल में chandrayan 2 के बारे में। chandrayan 2 मिशन 22 जुलाई 2019 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था। इसमें तीन मुख्य घटक थे, इसके जो कंपोनेंट थे तीन मुख्य घटक थे। एक है ऑर्बिटर, लैंडर जिसको विक्रम बोला गया, रोवर जिसको प्रज्ञान नाम रखा गया है। ठीक, तो तीन कंपोनेंट क्या, ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर, जिनका निर्माण isro द्वारा ही किया गया था। इसका मतलब ये भी जो है पूरी तरीके से स्वदेशी है, इंडिजिनस है। जो लैंडर है विक्रम, विक्रम लैंडर का कार्य चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करना है। लैंडर मतलब लैंड करना, ठीक है, जिस तरह से हेलीकॉप्टर उतरता है ना, तो उसी तरीके से जो लैंडर का काम होता है उतारने का काम है, कहाँ, चंद्रमा की सतह पे। तो विक्रम लैंडर का कार्य चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करना और प्रज्ञान रोवर को तैनात करना था। और प्रज्ञान रोवर क्या करेगा, जो रोवर है उसका नाम रखा गया है प्रज्ञान, तो इसका क्या काम होगा, तो प्रज्ञान रोवर का कार्य चंद्रमा की सतह पर घूम घूम कर सैंपल एकत्र करना और डाटा भेजना है। ठीक, तो चंद्रमा की सतह पर जो घूमने का काम करेगा वो करेगा रोवर, जिसका नाम है प्रज्ञान। ठीक।
और जो विक्रम है लैंडर, उसका उसका का, उसका काम है कि चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करना। तो सॉफ्ट लैंडिंग करवाने का काम है लैंडर का, और प्रज्ञान रोवर का काम है चंद्रमा की सतह पर घूम घूम कर सैंपल एकत्र करना और डेटा भेजना। इसे G S L V, G S L V M K third M one द्वारा लॉन्च किया गया था। ठीक है, ये चंद्रयान 2 के बारे में बात की जा रही है। G S L V M K third M one द्वारा लॉन्च किया गया था। ये लॉन्चल व्हीकल का नाम है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। यह चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के निकट सॉफ्ट लैंडिंग कराने का भारत का पहला प्रयास था। ठीक है, अब चलते हैं आगे की इंफॉर्मेशन में। चौदह अगस्त चौदह अगस्त 2019 को चंद्रयान 2 चंद्र अंतरण प्रक्षेपण, मतलब कि एलटीटी जिसको बोलते हैं इंग्लिश में लूनर ट्रांसफर ट्रेजेक्टरी में प्रवेश किया और एक समस्या के कारण इसका लैंडर लैंडर जो कि विक्रम नाम रखा गया है, अपने ब्रेकिंग रॉकेट के साथ ही चंद्रमा की सतह पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया और ये था भारत के लिए दुर्भाग्यपूर्ण। तो isro ने 6 सितंबर 2019 को चंद्रयान 2 को चांद पर उतारने का प्रयास किया, लेकिन उसका विक्रम लैंडर क्षतिग्रस्त हो गया, डैमेज हो गया तथा लैंडर और भूकेंद्र जियो सेंटर के मध्य संपर्क टूट गया और परंतु इसका ऑर्बिटर जो है, ऑर्बिटर अभी भी कार्य कर रहा है। तो इस तरीके से चंद्रयान 2 को जो है पूरी तरीके से असफल नहीं माना जाता है। ये माना जाता है कि केवल हम 5% जो है असफल है और जबकि 95% हमारा यह भी मिशन क्या था, सक्सेसफुल था। ठीक, ऑर्बिटर हमारा जो है अभी भी काम कर रहा है। जैसा कि हम जानते हैं कि उसमें 3 कंपोनेंट थे, ऑर्बिटर था, लैंडर था और रोवर था। अब बात करते हैं कि और ये क्या करता है। तो यह चंद्रमा की सतह पर मानचित्रण, चंद्रमा के वायुमंडल का अध्ययन करने के लिए 8 वैज्ञानिक payload ले गया था। अब हम डिटेल में जानेंगे Chandrayaan 3 के बारे में। Chandrayaan 3 चंद्रयान 2 का ही अनुवर्ती मिशन है, मतलब कि एक तरीके से माने कि उसके आगे वाला मिशन है। इसका उद्देश्य चंद्रमा और या चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग और रोविंग में भारत की क्षमता का प्रदर्शन करना है। चंद्रमा 3 के जो 3 प्राथमिक उद्देश्य हैं उसको जान लेते हैं। पहला उद्देश्य यह है कि चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित लैंडिंग का प्रदर्शन करना। दूसरा है चंद्रमा पर रोवर के मूवमेंट का प्रदर्शन करना और तीसरा इन सीटू वैज्ञानिक प्रयोगों का संचालन करना। तो 14 जुलाई 2023 को SDSC श्रीहरिकोटा से प्रक्षेपण यान fat boy L V M three M four द्वारा सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया। तो ये जो लॉन्च व्हीकल है, लॉन्च व्हीकल आपसे जरूर पूछे जाएंगे। लॉन्च व्हीकल का भी नाम आपको याद रखना है। तो 14 जुलाई 2023 को SDSC श्रीहरिकोटा से प्रक्षेपण यान fat boy L V M three M four द्वारा सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया।
अब मिशन के उद्देश्य के बारे में जान लेते हैं। तो मिशन के उद्देश्य को प्राप्त करने के लैंडर में बहुत सारी जो है उन्नत टेक्नोलॉजी, एडवांस टेक्नोलॉजियां मौजूद हैं, जैसे अल्टीमीटर, वेलोसीमीटर, जड़त्वीय मापन, प्रणोदन प्रणाली, नौवहन गाइडेंस एंड कंट्रोल एनजीसी और खतरे का पता लगाना और बचाव करने के लिए भी जो है इक्विपमेंट इसमें डाले गए थे। जो तो अल्टीमीटर के बारे में बात करते हैं, इसके लिए लेजर और आरएएफ आधारित अल्टीमीटर है। इसमें वेलोसीमीटर, लेजर डॉपलर वेलोसीमीटर और लैंडर हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कैमरा लगे हुए हैं। जड़त्वीय मतलब, मतलब कि इनर्शिया के मेजरमेंट के लिए लेजर गायरो आधारित इनर्शिया मतलब कि जड़त्वीय संदर्भ और एक्सेलेरोमीटर पैकेज है। प्रणोदन प्रणाली में 800 newton throttlable liquid engine और 58 न्यूटन एटीट्यूड थ्रस्ट थ्रस्टर्स और throttlable engine control electronics भी इसमें शामिल है। नौ वाहन नौवहन गाइडेंस एंड कंट्रोल एनजीसी, एनजीसी में पावर डिसेंट ट्रेजेक्टरी डिजाइन और सहयोगी सॉफ्टवेयर तत्व इसके लिए शामिल किए गए हैं। और खतरा, खतरे का पता लगाना और बचाव के लिए लैंडर, लैंडर खतरे का पता लगाना और बचाव कैमरा प्रसंस्करण एल्गोरिथम से लैस था। ठीक है, और जानकारी लेते हैं chandrayan 3 के बारे में। तो इसमें भी तीन घटक हैं, एक है प्रपल्शन मॉड्यूल, दूसरा है लैंडर जिसका नाम विक्रम रखा गया है, और तीसरा है रोवर जो कि प्रज्ञान है। तो प्रोपोर्शनल मॉड्यूल का क्या काम है? प्रोपोर्शनल मॉड्यूल लैंडर और रोवर को 100 किलोमीटर चंद्र कक्षा तक ले जाने का काम करेगा। और प्रोपोर्शनल मॉड्यूल की आयु जो है 3 से 6 माह तक रखी गई है, मतलब कि 3 से 6 माह तक इसकी आयु है। लैंडर और रोवर की, की जो आयु है केवल और केवल एक लूनर डे है, मतलब कि 14 दिन। एक लूनर डे जो है 14 दिन के बराबर होता है। तो क्या हमने जाना, प्रपल्शन मॉड्यूल जो है 3 से 6 माह तक की उसकी उम्र है और लैंडर और रोवर की जो एज है, उम्र है वो एक लूनर डे मतलब कि 14 दिन तक है। इसकी जो कुल लागत आई है 615 करोड़ रुपए आई है। इसको अगर अमेरिकी डॉलर में बात करें तो 82 मिलियन डॉलर, ठीक है, 82 मिलियन अमेरिकी डॉलर इसकी लागत है। इसका कुल जो वजन है 3900 किलोग्राम है और 23 अगस्त 2023 को लैंडर ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुवीय क्षेत्र पर सॉफ्ट लैंडिंग किया। कब? छह बज के चार मिनट पे। इसके साथ ही भारत, भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। ये सबसे बड़ी अचीवमेंट रही। अब थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं chandrayan 3 के लैंडर और रोवर के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पे आप जो है लैंडर की तस्वीर देख रहे हैं और ये है रोवर की। लैंडर में क्या क्या है उसको देख लेते हैं। इसमें जो है लेजर डॉपलर वेलोसीमीटर है, ये जो है लेजर डॉपलर वेलोसीमीटर है, ये पॉइंट जो है वो लेजर अल्टीमीटर है। ये इसके साथ में ये एल आर ए है, स्टार सेंसर इसमें लगे हुए हैं, ये है स्टार सेंसर।
और इसके साथ I L S A payload, यहाँ पे payload है, I L S A payload, lander hazard detection evidence camera लगे हैं। मतलब कि अगर लैंडर को कोई जैसे चट्टान या कोई भी हैजार्डस जो है कोई बाधा अगर आती है तो उसको डिटेक्ट करने के लिए कैमरा लगा हुआ है, ठीक। तो ये कैमरा कहाँ पे लगा हुआ है, ये लगा हुआ है, ठीक है। अब जिस तरीके से हेलीकॉप्टर का लेग होता है, ठीक है, उसी तरीके से लैंडर में भी लेग होते हैं, क्योंकि इसको ही इसको ही तो उतरना है। तो इस तरीके से चार इसमें लेग देखेंगे, एक, दो, तीन और एक उधर उस साइड में पीछे होगा, ठीक है। तो लैंडर लेग लगे हुए हैं। ये हो गया लैंडर का स्ट्रक्चर। अब बात करते हैं रोवर। रोवर में जो है सोलर पैनल लगे हुए हैं, ये देखिए सोलर पैनल लगे हुए हैं। इसके साथ में सोलर पैनल हिंज है, ये डिफरेंशियल और वार्म इलेक्ट्रॉनिक बॉक्स लगे हुए हैं जो कि डिटेक्ट करेंगे। रोवर होल्ड डाउन है यहाँ पे, ये जो है इसके पहिए लगे हुए हैं, क्योंकि रोवर का काम क्या है, रोवर जो प्रज्ञान है इसका काम है चंद्रमा की सतह पर घूम घूम के रिसोर्सेज संसाधनों का पता लगाना है, ठीक है। तो ये कुछ स्ट्रक्चर है रोवर का। अब हम बात करेंगे कि भारत के लिए Chandrayaan 3 जो मिशन है वो इतना महत्वपूर्ण क्यों है। तो देश के वैज्ञानिक और तकनीक क्षमताओं का प्रदर्शन करते हुए भारत को अंतरिक्ष अन्वेषण में एक प्रमुख शक्ति के रूप में विश्व के मानचित्र पर स्थापित किया है। और मिशन ने भारत को अंतरिक्ष अन्वेषण में बहुमूल्य ज्ञान अनुभव प्राप्त करने के मदद की है और जिसे उपग्रह प्रौद्योगिकी मतलब जो सैटेलाइट टेक्नोलॉजी है और अंतरिक्ष पर्यटन जो स्पेस टूरिज्म जैसे अन्य क्षेत्रों में लागू किया जा सकता है। चंद्रयान 1 के द्वारा चंद्रमा पर पानी की खोज, चंद्रमा पर पानी की खोज अंतरिक्ष अन्वेषण और संसाधन उपयोग के लिए नई संभावनाएं खोल दी हैं और जिसमें भविष्य की चंद्रमा पर कॉलोनी की स्थापना, तो चंद्रमा पर कॉलोनी की स्थापना की जो संभावना है चंद्रयान 1 द्वारा पानी की खोज ने जो है उसको बूस्टअप दिया है और अंतरिक्ष के संसाधनों का दोहन भी इसमें शामिल है। इसके साथ इसके साथ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इस मिशन ने युवा पीढ़ी को विज्ञान और प्रौद्योगिकी, इंजीनियरिंग और गणित के क्षेत्र में करियर बनाने के लिए प्रेरित किया है। जैसे कि पहले लोग सपना देखते हैं कि nasa में काम करेंगे, लेकिन अब आज की डेट में जो है nasa की तरफ न जाके आपको आना है कहाँ पे, isro. तो isro जो है वो एक प्रमुख संस्थान हो गया है जहाँ पे किसी भी युवा के लिए जाना एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी। तो इस मिशन ने युवा पीढ़ी को विज्ञान, प्रौद्योगिकी, इंजीनियरिंग और गणित के क्षेत्रों में करियर बनाने के लिए प्रेरित किया है, जिससे देश के समग्र विकास में योगदान मिलेगा। यह वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा हो आप अपने सुझाव जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दें। इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल the PRAYAGRAJ INSTITUTE को ज्वाइन कीजिए और इस वीडियो की पीडीएफ को प्राप्त करें। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।